जब हम सीढ़ियों से नीचे उतरते हैं या सीढ़ियों पर चढ़ते हैं तो हम अलग-अलग तरीके से बोलते हैं। समटाइम्स we से सीढ़ियों पे चढ़ना, CLIMB अप द स्टेयर्स, गलत हो गया, चढ़ने के लिए CLIMB नहीं लगाना होता। एक्चुअली क्या होता है, जब हम चढ़ते हैं उतरते हैं, हम चढ़ने की इंग्लिश ढूंढते हैं, वैसे चढ़ने की इंग्लिश नहीं ढूंढनी है हमें। हम सीढ़ियों पे भी जब चढ़ रहे होते हैं, मतलब चल ही रहे होते हैं, तो पता चढ़ने के लिए हम क्या बोलेंगे? एक्चुअली जब हम चढ़ रहे होते हैं, उतर रहे होते हैं, हम चल ही रहे होते हैं, तो हमें चलने की इंग्लिश लगानी चाहिए। मैं अभी चढ़ रहा हूँ, I am walking up the stairs, I am walking up the stairs. और अगर मैं नीचे उतर रहा हूँ, it means again I am walking but down, I am walking down the stairs. तो इसीलिए आगे से गलती मत करना, चढ़ने के लिए CLIMB मत बोलना। So again I am walking up the stairs. ऐसे ही हम और भी कई जगहों पर चढ़ते हैं, जैसे कि हम बस में चढ़ते हैं, राइट, किसी दीवार पर चढ़ते हैं। अगर हम किसी चीज़ को पकड़कर ऐसे उसके ऊपर जा रहे होते हैं, अगर मैं अगर इस दीवार के ऊपर चढ़ जाता हूँ अभी, तो मुझे CLIMB का यूज़ करना है। It means I am climbing up the wall, right. जैसे बचपन में हम क्या किया करते थे, पेड़ों पर चढ़ा करते थे, we use to climb up the trees. ऐसे ही अगर हम बस में चढ़ने की बात कहेंगे तो हम CLIMB का यूज़ नहीं करेंगे। अब बस में CLIMB छत के ऊपर तो आप जाते नहीं हो, है ना। अगर चढ़ के ऊपर चले जाते हो, आप हरियाणा या फिर यूपी से हो, तो क्या होता है, बस जब अंदर से भरी होती है हम छत के ऊपर चले जाते हैं, तो आप क्या यूज़ कर सकते हो, CLIMB यूज़ कर सकते हो। बट बस में चढ़ने की एग्जैक्ट उसके अंदर जाने की इंग्लिश जो होती है that is called board the bus, और उतरने की इंग्लिश होती है डी बोर्ड द बस। बस में चढ़ने या उतरने के लिए आप गेट ऑन द बस भी कह सकते हो और उतरने के लिए गेट डाउन कह सकते हो। ओके, ध्यान रखना, बस में चढ़ना गेट ऑन होता है। अगर हम कार में चढ़ने की बात कहें या किसी और चीज़ में जो कि बड़ा व्हीकल नहीं है, छोटा है, राइट, और पब्लिक कन्वेंस नहीं है, तो हमें इनका यूज़ करना है। कार में आओ, कार में बैठो तो बोलेंगे गेट इन द कार। मैंने कहा बस में बैठो, बस में चढ़ जाओ, गेट ऑन द बस। ऐसे अगर मैंने बोला ट्रेन में चढ़ो, get on the train. Plane में चढ़ो, गेट ऑन द प्लेन। उसके अलावा बोर्ड और उतरने के लिए डी बोर्ड। तो चढ़ना तो था, लेकिन हर जगह पर अलग-अलग प्रकार के वर्ड्स यूज हो रहे हैं। So now I am going to climb up the hill, right. So climb up the hill मतलब मैं उसके ऊपर जाने की बात कर रहा हूँ। And sometimes we use another idiom as well here, and that is now his future is going uphill. Uphill का मतलब क्या होता है, कोई चीज़ जब जाती है अपहिल यानी पहाड़ी के ऊपर, इस इडियम का मतलब हो जाता है उस चीज़ में प्रोग्रेस करना, तरक्की करना। जैसे मैंने बोला now my life is going uphill, my strength is going uphill, my career is going uphill, यानी मैं उस चीज़ में ग्रो कर रहा हूँ, इंक्रीज कर रहा हूँ, बढ़ रहा हूँ। सो मेरी ज़िंदगी में अब सब कुछ ग्रो कर रहा है, अच्छे से जा रहा है, तो मैं बोलूँगा everything is going uphill in my life. और ऐसे ही अगर मान लो सब कुछ ख़राब होता जा रहा है, तो बोलूँगा everything is going downhill in my life. Try to use these words and idioms and make your English magnificent. Thank you very much.
मुझे बस आपके 15 मिनट चाहिए आने वाले 30 दिनों के लिए। अगर 30 दिन के लिए अगर आपने मेरी बातें फॉलो की I guarantee it, I vouch it that you are going to become a fluent English speaker. मैंने आपके लिए एक ऐसा कोर्स डिजाइन किया है, उस कोर्स को इतना सिंप्लीफाई किया, इतना सिंप्लीफाई किया है, अगर किसी ने इंग्लिश का एक वर्ड भी नहीं पढ़ा वो भी इंग्लिश बोल सकता है। I vouch it, within 30 days he is also going to become a fluent English speaker. So what are you waiting for? Click the link below and get the course. या फिर आप हमारी एप्लीकेशन को प्ले स्टोर पे सर्च भी कर सकते हो, Fluenta Institute, F L U E N T A I N S T I T U T E. Go and get the course right now.
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Fluenta Institute और करें अपने इंग्लिश स्पीकिंग, IELTS, PTE और TOEFL का सपना साकार। Download the app now.